हेलो स्टूडेंट, कुछ किए बिना यूं ही जय जयकार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। जी हाँ बिल्कुल, बस ज़्यादा बात ना बढ़ाते हुए आगे बढ़ते हैं। basic मैथ आप पढ़ रहे हैं, पार्ट नंबर नाइन है, Fraction आज हम पढ़ेंगे, जिसे हिंदी में भिन्न कहा जाता है। इसमें आज हम पढ़ेंगे भिन्न का जोड़, घटाना, गुणा और भाग, जिसे इंग्लिश में addition of fraction, subtraction of fraction, multiple of fraction and division of fraction कहा जाता है। दोस्तों भिन्न अगर इसके बारे में हम डिस्क्राइब करें तो इसकी परिभाषा थोड़ी सी आ, बहुत बड़ी हो जाएगी, तो मैं आपको हल्के में वैसे बता दे रहा हूँ ज़बानी, ठीक है। आ, जैसे कोई एक भाग है, मान लो कोई एक गोला है, उसको अगर हम कई पार्ट में काट देते हैं तो इसके माध्यम से आप भिन्न को आसानी से समझ सकते हो। जैसे एक संपूर्ण गोला है तो इसे आप वन अपान वन लिख सकते हो, मतलब ये गोला वन अपान वन है। अगर इसमें हमने ऐसे एक लाइन बीच में खींच दिया और इसके एक पार्ट इधर हो गया ए और एक पार्ट हो गया बी, तो इससे मैं अगर बोलूं कि ए का जो भाग है वो कितना है टोटल का, तो भैया लिखोगे one upon two. One upon two क्यों लिखते हैं? क्योंकि नीचे जो गिनती होती है वो टोटल कितने पार्ट हैं वो दर्शाती है, ऊपर जो गिनती होती है उस आ, नंबर का या फिर उसका हिस्सा कितना है। जैसे ए है तो ए का हिस्सा कितना है भाई, ए एक ही जगह तो लिखा है ना, बी एक जगह लिखा है, यानी ए एक जगह लिखा है तो वन लिखा, और बी से कोई मतलब नहीं। हाँ टोटल कितने खाने हैं इसमें, एक इधर हो गया एक इधर दो है ना, तो ए बटा दो हुआ। लेकिन अगर इसी में हम ऐसा कर दें, ए यहाँ भी लिख दें, ए यहाँ भी, अब ध्यान देना टोटल कितने पार्ट हो गए इसके, एक दो तीन चार पार्ट हो गए ना। अगर मैं बोलूँ ए का भाग कितना है इसमें, तो भैया कितनी बार है ये, तीन बार है ना, तो तीन लिखोगे। और टोटल कितने पार्ट थे, एक दो तीन चार थे, तो चार, मतलब ए का जो है वो तीन बटा चार है। बात समझ गए ना, ए का भाग कितना है तीन बटा चार। और अगर बोलें बी का कितना हिस्सा है इसमें, तो बी का एक ही इसे मिला है तो ये वन हो जाएगा, और टोटल कितने थे, चार थे, तो चार, एक बटा चार। अब आप लोगों के मन में आ रहा होगा कि भैया अगर ए का भाग तीन बटा चार है और बी का एक बटा चार है तो इनको जोड़ने पर क्या संपूर्ण हो जाएगा, मतलब पूरा ये, हाँ हो जाएगा। तीन बटा चार में एक बटा चार जोड़ो एक आएगा, जोड़ के देख लो चार बटा चार आएगा बराबर वन आएगा। कहने का मतलब ये है कि किसी भी आ, एक छोटे से भाग को भिन्न कहा जाता है, या फिर ऐसे कह सकते हो किसी ग्रुप के एक छोटे से टुकड़े को भिन्न कहा जाता है। ये क्या है, Fraction की उत्पत्ति यहीं से होती है। बात समझ गए ना, यही सब भिन्न है, लेकिन इनका जोड़ घटाना, ये गुणा भाग कैसे हुआ, इसी को हम पढ़ेंगे। ध्यान से देखना, क्लास को पूरा एंड तक देखना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो अभी तो तुरंत कर लेना, देर नहीं करना।
सबसे पहले हम बात करेंगे भिन्न का जोड़ की। ध्यान से देखना, देखो यार जोड़ क्या होता है भिन्न में, इसमें दो तरह की भिन्न होती हैं, एक जब हर बराबर हो और एक जब हर बराबर ना हो। सबसे पहले हम बात करते हैं ये हर वगैरह क्या होते हैं। देखो जैसे अगर हमने यहाँ पर लिख दिया थ्री और ये फोर, तो जो गिनती ऊपर होती है इसे अंश बोलते हैं और जो नीचे होती है इसको हर बोलते हैं। इसे न्यूमरेटर बोलते हैं, ऊपर वाली गिनती को क्या बोलते हैं, न्यूमरेटर, और इसे डेनोमिनेटर बोलते हैं। ठीक है, क्या बोलते हैं, डेनोमिनेटर। आप स्पेलिंग समझ लेना, बता देंगे आपको पूछोगे तो। बात समझ गए ना? तो न्यूमरेटर और डेनोमिनेटर आप समझ गए। ऊपर की गिनती को न्यूमरेटर, नीचे की जो होती है उसे डेनोमिनेटर बोलते हैं। जब ये डेनोमिनेटर इक्वल हो, मतलब दोनों एक ही जैसे हो, तो इनको कैसे समझते हैं। देखो जैसे ये one upon two, one upon two, दोनों में देखो ऊपर भी अंश भी बराबर है, हर भी बराबर है। इसका तरह का जो जोड़ होता है बहुत आसान होता है। जो नीचे हर होता है उसको एक बड़ी लाइन खींच के एक बार लिख देते हैं, उसके बाद ऊपर का जो अंश अंश है उसको वन प्लस वन, मतलब जो भी था ये वन वन बीच में प्लस था, प्लस लगा के ऐसे लिख लिए। फिर तीसरे स्टेप में क्या करेंगे, इसको वन वन ऐड कर देंगे, टू हो जाएगा, और नीचे जो टू है इसको ऐसे लिख देंगे। अभी हम आपको सिंप्लीफाई करना नहीं बता रहे, सिर्फ ऐड करना बता रहे हैं, यहीं छोड़ दो, ठीक है, इसके आगे कुछ ना करेंगे। अभी हम आपको इसको फाइनल बताएंगे तो इसको सिंप्लीफाई करना भी बताएंगे, तब आप इसे काटे पीटेंगे। दूसरा देखो, इसमें तो सब बराबर था। अगर हम दूसरे सवाल की यहाँ पर बात करें, तीन बटा सात और एक बटा सात, इसमें भी देखो वैसे ही है, हर हर बराबर है, मतलब इसमें भी डेनोमिनेटर इक्वल है। तो क्या करेंगे, एक लाइन खींच के डेनोमिनेटर लिख देंगे, ऊपर जो भी नंबर है थ्री और इधर वन था ना, तो थ्री और ये प्लस वन ऐसे लिख देंगे, ऊपर ऊपर का नंबर ऐड कर देंगे फोर और नीचे सेवन था तो सेवन, इस तरह से फोर अपान ये सेवन हो गया। बात समझ गए ना? तो ये आपका हो गया कम्प्लीटली दो क्वेश्चन देख लिए ना। इसी तरह का आप कोई भी क्वेश्चन कर सकते हो, अब इसमें कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। इसको आप खुद से करना और फिर आंसर बताना कमेंट करके जल्दी से फटाफट। ये सभी होमवर्क हैं आपके लिए, आप इन्हें खुद से कर लेना, ठीक है। इसमें कोई कन्फ्यूजन होगी तो बता देना, जितने भी क्वेश्चन हैं आप इनको खुद से कर लेना। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। देखो एक बात मैं आपको और बता दूं, अगर आप इसे रात नौ बजे से नहीं देख लेंगे इस समय प्रेजेंट टाइम में, तो आप बाद में नहीं देख पाएंगे, ठीक ना। इसलिए आप इसे जब भी चल रही है क्लास उसी टाइम पे देखो। चलो देखो, इसमें दोनों हर अलग अलग हैं। इस तरह के होने पर इसमें दो तरीका होता है, दोनों तरीका मैं बताऊंगा, ध्यान से देखना। पहला तरीका है क्रॉस मल्टीपल कर लो, इधर की गिनती का इधर की गिनती में ऊपर का ऐसे ऐसे गुणा कर लो इसमें, ठीक है, और इसका गुणा एक का इसमें कर लो चार में, ये पहला तरीका है। तो तीन का दो में कर लो तो कितना हो जाएगा, तीन दूना छः।
और बीच में जो धन का चिन्ह है उसको ऐसे लगा दोगे प्लस का। फोर का वन में करोगे तो ये फोर, और नीचे एक लाइन खींच के फिर नीचे नीचे का मल्टीपल करोगे, फोर का टू में तो फोर टू जा एट। बात समझ रहे हो ना? अब इनको जोड़ दोगे तो छः और चार ये हो जाएगा दस, और नीचे आठ था तो ये आठ ऐसे लिख दोगे। ये हो गया आपका पहला तरीका। इसी तरीका से दूसरा भी समझ लो जिससे आपको ये तरीका क्लियर हो जाए। क्रॉस मल्टीपल करेंगे, मतलब आप इस फाइव का मल्टीपल इस फाइव में करोगे तो ये फाइव फाइव जो ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। बीच में प्लस था तो ये प्लस लगा दोगे, और फिर क्या करोगे भाई, इस सेवन का मल्टीपल इस वन में करोगे तो सेवन वन जाए ये सेवन, और फिर एक लाइन खींच के सेवन का फाइव में कर दोगे तो सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, सात पच्चीस मतलब पैंतीस। इस तरह से फिर एक नीचे क्या करोगे, जोड़ दोगे, पच्चीस में पाँच जोड़ोगे, पच्चीस पाँच तीस दो बत्तीस। इसे आप बड़े आराम से कर लोगे, इसमें तो कोई मुसीबत है नहीं। देखिए यार वाइट बोर्ड पे अच्छा आता है, कॉपी में लिखने का आदत नहीं तो थोड़ा सा ये बड़ा गड़बड़ लगता है और लगता है ना। तो एक क्वेश्चन मैं और भी आपको दे रहा हूँ, इसे आप खुद से कर लेना और फिर बताना, ठीक है। ये मैंने आपको फर्स्ट मेथड बता दिया। जो क्वेश्चन आपके लिए है, जो भी ये तीन, इनको आप खुद से करना, प्रैक्टिस करना। देखो मैं प्रैक्टिस क्वेश्चन दे रहा हूँ, पहले भी दिया था, आज भी दे रहा हूँ, फिर भी दे रहा हूँ, ठीक है। क्लास में ही प्रैक्टिस हो जाएगा, अलग से कुछ नहीं करना है, इनको खुद से करना है इसी तरह से, और फिर कमेंट करना इसी वीडियो में आकर के तुरंत फटाफट, ठीक है। चलो आगे सेकेंड मेथड देख लो। इसमें क्या करना है यार, इसमें आपको करना है एलसीएम मेथड। एलसीएम निकालना मैं बहुत पहले आपको सिखा चुका हूँ। आप नीचे नीचे गिनती का एलसीएम करोगे, ठीक है। नाइन और थ्री का एलसीएम ले लेना और फिर मुझे बताना, ठीक है। नाइन थ्री का एलसीएम नाइन होगा, बात समझ गए। एलसीएम लेना मैं पहले सिखा दिया हूँ। एलसीएम लेने के बाद क्या करोगे, देखो ध्यान दो इधर, एलसीएम आ गया नाइन ना। एलसीएम लेने के बाद क्या करोगे, पहली भिन्न का जो हर है, हर मतलब नीचे की संख्या, उससे एलसीएम में भाग करोगे। तो एलसीएम में भाग करेंगे किससे, पहली भिन्न के हर से। पहली भिन्न का हर नौ है और एलसीएम भी नौ है, भाग करोगे तो ये कितना आएगा, इसका भागफल वन आएगा। तो जो वन आ रहा है यानी ये वन, इस वन से पहली भिन्न के अंश में ऊपर वाली गिनती में यानी फोर में इसमें मल्टीपल करोगे तो फोर में जब वन का मल्टीपल करोगे तो फोर आएगा। यही आपका फाइनल आ गया उत्तर, नहीं यहाँ लिखने वाला, ठीक। अभी एक स्टेप हुआ, अभी आगे देखो, अभी पूरा नहीं हुआ, लाइन थोड़ा बड़ी करके प्लस लगाना। अब क्या करोगे, वही सारा प्रोसेस दूसरी वाली भिन्न के साथ करोगे। पहले एलसीएम में इसके हर से भाग करो तो एलसीएम नौ आया था, नौ में इसके हर से यानी तीन से भाग करो तो तीन त्रिका नौ आएगा। तो जो ये ऊपर आया ना तीन, उससे इसके अंश में गुणा करो यानी चार में, तो तीन का सॉरी सात में, तीन सात में करोगे इक्कीस आएगा। बात समझ गए। इसको यहाँ लिख दो, बस इनको जोड़ देना है। अब इक्कीस चार पच्चीस, नीचे नौ था तो नौ हो गया।
इस तरह से आप इसे कर लोगे। इसे दूसरे मेथड से करोगे तब भी वैसे ही आएगा। चाहे चलो करके दिखा देता हूँ अगर आप लोगों के मन में कुछ आ रहा हो तो। दोनों मेथड से उत्तर एक समान आना चाहिए, चाहे जैसे भी करो, क्रॉस मल्टीपल में भी उतना ही आएगा। चलो क्रॉस मल्टीपल करें तीन का चार में, तो देखो तीन चौकी हो जाएगा बारह, धन नौ का सात में करो नौ सते तिरसठ, और ये नौ त्रिक सत्ताईस। आंसर इक्वल आएगा तभी सही है, नहीं तो गलत है। ठीक, चलो भागना नहीं, बस देखते जाओ। इनको जोड़ो ऊपर ऊपर कितना हो जाएगा, ये तीन दुई हो जाएगा पाँच और छः और एक सात, और नीचे का हो जाएगा सत्ताईस। इन्हें आप तीन से काट सकते हो, तीन से काटोगे पचहत्तर को तो पच्चीस आएगा, तीन से सत्ताईस को काटोगे नौ आएगा। देखो अगर आप ध्यान दो तो ये, ये दोनों उत्तर एक ही आ रहा ना, बराबर आ रहा ना, मतलब ये सही है। ठीक है, तो ये दूसरा मेथड आप समझ गए। दोनों मेथड में से जो आपको बेटर लगे वही सीख लो भाई, दोनों करना आसान होता है। हाँ, अगर बड़ी भिन्न है तो एलसीएम वाला आसान होता है, तिरछा गुणा मुश्किल होता है थोड़ा। देखिए साथियों, एक क्लास दस मिनट की हर दिन होती है। अगर आप लंबी क्लास चाहते हैं, एक दो घंटे की, तीन चार घंटे की क्लास आपको मिल जाएगी मैराथन। इसके लिए आप इस व्हाट्सअप नंबर पर संपर्क करें और प्रीमियम क्लास ज्वाइन करें। कॉल भी कर सकते हैं आप। फाइव फोर्टी नाइन में नब्बे दिन की वैलिडिटी होगी। Term and condition apply. PVRstudy आप आज ही डाउनलोड करें और उसमें देखते रहें। इसके अलावा आप ये सब कुछ भी ना करें, हमें सब्सक्राइब कर लें यूट्यूब पर PVRstudy प्रयागराज, और ऐसे दस मिनट हर दिन कुछ ना कुछ कॉन्सेप्ट सीखते रहें आराम आराम से और पढ़ते रहें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो को शेयर जरूर करना। जय हिंद।